नमस्कार, स्वागत है आपका Jan Sandesh Times में। मैं हूं किरण। कहते हैं राजनीति बिहार की रग रग में है। यहाँ हर एक चीज में सियासत ढूंढ ली जाती है, चाहे वह त्योहार ही क्यों ना हो। बिहार में अब छठ पूजा पर सियासत हो रही है। बिहार के प्रमुख विपक्षी दल राष्ट्रीय जनता दल छठ पूजा के बहाने सरकार पर सीधा निशाना साध रही है। RJD ने छठ पूजा के मौके पर आरा में बनाई गई एक झांकी का सहारा लिया है सरकार को घेरने के लिए। दरअसल बिहार में छठ पूजा के अवसर पर सूर्य देव और छठी माई की प्रतिमा स्थापित की जाती है। इस मौके पर प्रतिमा की धूमधाम से पूजा की जाती है और कहीं-कहीं पर इस अवसर पर मेला भी आयोजित किया जाता है। वहीं सूर्य देव और छठ माई की प्रतिमा के साथ कुछ जगहों पर झांकियां भी लगाई जाती हैं, जिसमें सभ्यता, संस्कृति और लोक कलाओं की झलक दिखाई देती है। इस बार आरा में बनाई गई एक झांकी में बिहार की बेरोजगारी को प्रमुखता से दर्शाया गया। RJD इसी झांकी के सहारे सरकार पर हमलावर है। आरा की ऐसी ही झांकी चर्चा में है। बिहार के नेता प्रतिपक्ष TejashviYadav ने बिहार की इस झांकी की फोटो ट्विटर पर शेयर की है। साथ ही RJD ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया पेज पर भी इसे डाला है। इस झांकी की तस्वीर शेयर करते हुए तेजस्वी ने लिखा है, बिहार में 23 राज्यों से अधिक बेरोजगारी है। बिहार की बेरोजगारी दर देश की बेरोजगारी दर से कई गुना ज्यादा है। 16 वर्षों की नीतीश भाजपा सरकार देश के सबसे युवा प्रदेश बिहार के युवाओं को स्थायी नौकरी देने, रोजगार सृजन करने, उद्योग धंधे लगाने और पलायन रोकने में पूर्णतया विफल रही है। वहीं RJD ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया पेज पर लिखा है, बिहार के आरा में एक छठ पूजा ऐसा भी, क्योंकि बिहार को 16 वर्षों में नीतीश सरकार ने बेरोजगारी का केंद्र बना दिया है। बेरोजगारी का ऐसा दर्द कि अब छात्र युवा किसी पर्व त्योहार पर मुस्कुराना और खुश रहना भी भूल गए हैं। देश में सबसे अधिक बेरोजगारी बिहार में है। फिलहाल आरा के नवादा चौक पर यह झांकी बनाई गई है। आदर्श कला मंदिर की ओर से झांकी में ये बताने की कोशिश की गई है कि बीटेक, बीएड, एमबीए करके कोई समोसा तल रहा है तो कोई सब्जी बेच रहा है। मतलब रोजगार पूरी तरह पढ़ाई करने के बावजूद भी लोगों को नहीं मिल रहा है। अपने शहर की तमाम खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए Jan Sandesh Times के साथ।